आदेनिय अद्रग जी हर देश की विकांस यात्राव हैं ऐसे मैस्टों आते हैं जब वो गर्व से कहता है कि आज के दिन हम सब ने ड्रया इतिहास रचा है ऐसे कुल पल जीमन में प्राप्त होते हैं और आदनिय द्रग जी नए सदन के प्रथम सत्र के प्रथम भाशन में मैं बड़े विश्वास और गर्व से कह रहा हूं कि आज की ये पल आज का ये दिवस संब्सरी हो गणिश्चतित्यों उससे भी आशिदवाद प्राप्त करते हुए इतिहास में नाम दर्जिन करने वाला समय हम सब के लिए पल गर्व की पल है अनेक वर्षों से महिला आरक्षन के समय बहुत चर्चाएं हुई है बहुत बाद विवाद हुए है महिला आरक्षन को लेकर संसद में पहले भी कुछ प्रयास हुए है 1996 में इससे जुड़ा बिल पहली बार पेश हुआ था अटल जी के कारकाल में कई बार महिला आरक्षन का बिल पेश किया गया कई बार लेकिन उसे पार कराने के लिए आंकड़े नहीं जुटा पाएं और उसके कारण वह सपना अधुरा रह गया महिलाओं को अधिकार देने का महिलाओं के शक्ति का उत्योग करने का वह काम शायद इस्वर ने ऐसे कई पवित्र काम के लिए मुझे चूना है एक बार फीर हमारी सरकार ने कि इस दिशा में कदम बढ़ाया है कि कली के मिनेट में महिला आरक्षन वालाई जो विधेख है उसको बंजूरी दी गई है आज 19 सितंबर की ये तारीक इसी लिए इतिहास में अमरत्व को प्राप्त करने जा रहे आज महिलाएं हर सेक्टर में तेजी से आगे बढ़ रही है नेत्रुत्व कर रही है तो बहुत आवशक है कि नीती निर्धारण में पालिशी मेकिंग में हमारी माताएं बहने हमारी नारी शक्ति अधिक तम योगदान दें ज्यादा से ज्यादा योगदान ही नहीं वे महत्तपुन भूमी का निभाय तो आज इस आइतिहासिक मौके पर नए संसद भवन में सदी सदन की सदन की पहली कारवाई के रुप में उसकारवाई के अवसर पर कि देश के कि इस नए बदलाव का आवान किया है और कि देश की नारी शक्ति के लिए कि सभी सांसद मिलकर के अज़ नए प्रविश्द्वार खोल दें इसका आरंब हम इस महत्त्म को नेड़े से करने जा रहे हैं कि मैं लेड डेवलप्मेंट के अपने संकल्प को आगे बढ़ाते हुए हमारी सरकार आज एक प्रमूख संभीधान संसोधन विदेग प्रस्तुत कर रही है इस विधेत का लक्ष लोकसभा और विधान सभाओं में महिलाओं की भागीदारी का विस्तार करने का नारी शक्ती बंदन अधिनियम नारी शक्ती बंदन अधिनियम इसके माध्यम से हमारा लोक्तंत्र और मजबूत होगा मैं देश की माताओं बेहनों बेटियों को नारी शक्ती बंदन अधिनियम के लिए बहुत बहुत बढ़ाई दूँगा मैं सभी माताओं बेहनों बेटियों को आस्वस्त करता हूं कि हम इस बीर को कानून बनाने के लिए संकल्प बद्ध है कि मैं सदन में कि सभी साथ्यों से आग्र पुर्वक निवेदन करता हूं आग्र भी करता हूं और जब एक पावन शुरुवात हो रही है कि पावक विचार हमारे सामने आया है तो कि सर्वसम्मती से कि जब ये बील कानून बनेगा तो उसकी ताकत अने गुना बढ़ जाएगी और इसलिए मैं सभी मान्य सांसदों से दोनों सदन के सभी मान्य सांसदों से इसे सर्वसम्मती से पारिद करने के लिए प्रार्थना करते हुए आपका अभाय वेक्त करता हूं करता हुए